Hello guys, as soon as I become a quasi sage, I was summoned by the Empress के एपिसोड 51 में आप सभी का welcome. आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा। और जो मैंने आपके लिए बैकअप चैनल बनाया है टॉप manga explains, उसको भी जाके सब्सक्राइब जरूर कर लें। और इसी के साथ चलते हैं आगे। एपिसोड की शुरुआत में हमको दिखाया जाता है उस घोड़ा बग्घी के अंदर से एम्परर लुओ वेई और एम्प्रेस यूनर दोनों बाहर निकल के आते हैं। तभी एम्परर लुओ वेई अपने हीरो के ऊपर चिल्ला के कहती हैं, तुम ठरकी। और एम्प्रेस यूनर भी अपने हीरो से कहती हैं, तुम एक नंबर के गधे हो। जैसे अपना हीरो देखता है कि वो दोनों इसके ऊपर झपट्टा मारने वाली हैं, तभी वो अपनी पावर को वहां पे रिलीज कर देता है और अपनी स्पीड को यूज करते हुए एम्परर लुओ वेई के कमर में हाथ डाल के पकड़ लेता है। अपनी ठरके हीरो की इस तरह की हरकत को फील करने के बाद में एम्परर लुओ वेई और एम्प्रेस यूनर दोनों के दोनों हैरान हो जाती हैं और तभी उन दोनों को कमर से पकड़ने के बाद में अपना हीरो स्माइल करते हुए कहता है, मेरे सेकंड ब्रदर ने दो लड़कियों का क्यों इंसल्ट किया और तुम दोनों एक दूसरे के ऊपर इतने बुरी तरीके से क्यों चिल्ला रही हो। लिनके की ये बात सुनने के बाद में जो एम्परर लुओ वेई होती है वहाँ पे एटीट्यूड दिखाते हुए अपने हीरो से कहती है, हम्म, जब मैं भाग कर गई तो अपना घर भूल गई, तो मुझे नहीं पता चलता कि मैं वापस आ सकती हूँ या नहीं। क्या तुम हमारे कॉन्ट्रैक्ट को भूल गए हो? एम्परर लुओ वेई की बात सुनने के बाद में जो एम्प्रेस यूनर होती हैं वो वहाँ पर हैरान होते हुए बोलती हैं, क्यों, क्या न्यू फैमिली ने यिंग यांग हुआंग गोंग को इतनी नीची नजरों से देख रही है और क्या आप अभी भी अपनी कल्टीवेशन को बेहतर करने के लिए यिन एनर्जी की तलाश करने के लिए बाहर जा रही हैं? एम्प्रेस यूनर की बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे शांत होते हुए बोलता है, हाँ मैं समझता हूँ आपका कहने का क्या मतलब है। इस बात को बोलने के बाद में अपना हीरो उन दोनों को उस घोड़ा बग्घी के अंदर मजे करने के लिए ले जाते हुए कहता है, तो फिर हम किस बात का वेट कर रहे हैं और सूरज की रोशनी में हमारा निकलना ज्यादा बेहतर होगा, तो तब तक के लिए हम लोग अपनी डुअल कल्टीवेशन क्यों नहीं करते। और इस बात को कहते हुए जो अपना हीरो होता है एम्परर लुओ वेई को गाड़ी के अंदर ले जाके लिटा देता है। जिस चीज को फील करते हुए वो वहाँ पर ब्लश करते हुए कहती हैं, ओहो तुम कितने गंदे हो, आखिरकार तुम परेशानी पैदा करना बंद क्यों नहीं करते हो लिनके, और अब हमारे जाने का समय हो गया है, इससे पहले कि हम निकले मैंने देखा है कि फीमेल सेट की लीडर आपको पकड़ने के लिए लोगों को इकट्ठा कर रही है। लुओ वेई की बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे हंसने लगता है और दूसरी साइड में एम्प्रेस यूनर उस घोड़ा बग्घी को बहुत ज्यादा स्पीड में दौड़ाते हुए लिनके से कहती है, हाँ लिनके, हमें यहाँ से जल्दी निकलना होगा और हमारे लोग आगे सड़क पर हमसे मिलने का इंतजार कर रहे हैं। एम्प्रेस यूनर की बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे स्माइल करते हुए कहता है, ओहो ऐसा लगता है कि उसने इसकी खोज करने के लिए जियांग जिंग मिंग ने बहुत जल्दी रिएक्ट कर दिया है। और जैसे अपने हीरो ने इस चीज के बारे में कहा होता है तभी अचानक से सामने एक एनर्जी आकर सामने गिरती है और तभी कोई चिल्ला के कहता है, तुम कमीनी वहीं रुक जाओ। और जैसे ही वो एनर्जी अटैक उस घोड़ा बग्घी से लड़ने वाला होता है तभी दिखाते अपना हीरो अपनी पावर को यूज करते हुए एक फिस्ट बनाकर उस एनर्जी पे अटैक कर देता है और एक साइड से वो एनर्जी अटैक और दूसरे साइड से अपने हीरो का फिस्ट, दोनों के दोनों आपस में जाकर टकरा जाते हैं। और तभी हमें दिखाया जाता है अपने हीरो ने अपनी क्वासी की पावर को एक्टिवेट कर दिया होता है।
और तभी हमें पता चलता है अपना हीरो लिनके अपनी क्वासिस की पावर को यूज करते हुए उस घोड़ा बग्गी के ऊपर आके खड़ा हो जाता है और उनके सामने वर्जिन सेक्ट की लीडर जियान जिंग मेंग खड़ी होती है और उसको देखते हुए अपना हीरो उनसे कहता है, अपनी पत्नी के साथ में एक पति का बिताया हुआ एक दिन सौ दिनों के ग्रेस के बराबर होता है। यह बताने की जरूरत नहीं है कि सेक्ट मास्टर जियांग दुनिया में एक दूसरे को क्यों नहीं भूल जाते और जाने क्यों नहीं देते मेरे को, मेरे को यहाँ से जाने दीजिए। अपने हीरो की बात सुनने के बाद में सेक्ट मास्टर जियांग जिंगमेंग बहुत ज्यादा गुस्साते हुए उससे कहती हैं, तुम कमीने हरामजादे, मैंने फीमेल सेक्ट के रेपुटेशन पर दाव लगाया और दूसरे विदेशियों के खिलाफ अपना मूल दिखाने के लिए डोंग झोंग के सभी सेक्ट को सेरेमनी देखने के लिए बुलाया। क्या तुम इस चीज का मुझे इस तरह से बदला दोगे, मेरी बेइज्जती करवा के? अपना हीरो सेक्ट मास्टर की बात सुनने के बाद में स्माइल करते हुए उनसे कहता है, ये सेक्ट मास्टर जियांग द्वारा मेरे ऊपर थोपा गया एकमात्र सोच है। मैं बस आज के दौर को फॉलो करता हूँ और लड़ना मरना वह नहीं है जो मैं चाहता हूँ। मिस्टर एनर गोंगोडिन, आप मेरे पास आकर प्रैक्टिस क्यों नहीं करती? क्लैमिटी चाहे जितनी बड़ी क्यों ना हो, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। अपने हीरो की बात सुनने के बाद में जो फीमेल सेक्ट की लड़कियां होती हैं और सेक्ट लीडर होती हैं वो सब वहां पर गुस्सा जाते हैं और तभी सेक्ट लीडर वहां पर अपनी एनर्जी को रिलीज करते हुए गुस्सा के कहती हैं, हम्म, आपको क्या लगता है कि ये सब अब तुम पर टिका हुआ है? सेक्ट लीडर की बात सुनने के बाद में अपना हीरो उसकी तरफ उंगली से इशारा करते हुए गुस्सा के कहता है, जियांग जिंगमेंग, क्या आपको लगता है कि मैं आपसे इसलिए डरता हूँ क्योंकि आप किसी को लेकर आई हैं? अपने हीरो की बात सुनने के बाद में जो फीमेल सेक्ट की लीडर होती हैं वो वहाँ पर स्माइल करते हुए कहती हैं, अच्छा तो ठीक है, तुम लोग जाओ और सभी लोगों को बुला के लाओ। सेक्ट लीडर की बात सुनने के बाद में अपना हीरो वहाँ पे चिल्ला के कहता है, अरे एक मिनट रुक जाओ। और तभी दोस्तों में कुछ समय बाद दिखाया जाता है अपने हीरो को वहाँ पे एक अजीबोगरीब रस्सी में बांध के रखा गया है और इस तरह की रस्सी को आपने एक अलग तरह की मूवी में जरूर देखा होगा। और वहाँ पर वो उस रस्सी में लिपटे हुए ब्लश करते हुए सेक्ट लीडर से कहता है, अगर तुम मुझे सचमुच चाहती हो तो क्या आप इसे आराम से नहीं कर सकती हैं? लिनके की बात सुनने के बाद में सेक्ट लीडर वहाँ पे स्माइल करते हुए कहती हैं, मुझे लगता है कि आप मुझे जानते हैं। और सेक्ट लीडर ने जैसे इस चीज के बारे में बोला होता है, पीछे खड़ी लियो वेई बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाती है और वो लिनके के कंधे पे हाथ रखते हुए चिल्ला के कहती है, लिनके। और उसके ऐसा करते ही दोस्तों लिनके की हालत वहां पे बहुत ज्यादा टाइट हो जाती है, उसके पसीने निकलने लगते हैं कि अब मेरे साथ में क्या होने वाला है। और इस बात को बोलने के बाद में लियो वेई लिनके को घोड़ा गाड़ी के अंदर फेंक देती है और सेक्ट लीडर के सामने आकर गुस्साते हुए चिल्ला के कहती है, तुम बूढ़ी औरत, तुमने मुझसे मेरे आदमी को चुराने की हिम्मत कैसे करी? लुओ को इस तरह चिल्लाते हुए देखकर जो सेक्ट लीडर होती हैं बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाती हैं और वहां पर अपनी एनर्जी को रिलीज करते हुए लुओ के ऊपर चिल्ला के कहती हैं, जियाओ नीजी, तुम कौन हो और दुनिया में ऐसी कितनी औरतें हैं जो मुझसे ज्यादा महान हैं। और जैसे सेक्ट लीडर का अटैक लुओ के पास पहुंचता है तो लुओ भी अपने चारों तरफ एक एनर्जी का प्रोटेक्टिव बैरियर बना लेती है और साथ ही वहां पर अपनी पहचान को उजागर करते हुए सेक्ट लीडर चिल्ला के कहती है, जो लोग भी एम्परर को धोखा देते हैं और इस तरह का बड़ा अपराध करते हैं उन्हें बिना पूछे फांसी दे दी जाएगी। एम्परर लुओ ने जैसे इस बारे में बोलती हैं वो तो उनके सैनिक छुपे हुए सारे के सारे जंगल से बाहर निकलते हुए चिल्ला के कहते हैं, उन्हें मार डालो। और सेक्ट लीडर के सामने एक वॉरियर आके खड़ा हो जाता है और उनसे चिल्ला के कहता है, हम तुम्हें बिना किसी दया के मार डालेंगे।
और इस बात को बोलते हुए वो अपनी तलवार को बाहर निकाल लेता है और अपनी एनर्जी को वहां पे गैदर करना स्टार्ट कर देता है अटैक करने के लिए। और हमें दिखाया जाता है वहां पर एक बहुत बड़ी एनर्जी से बनी हुई हथेली आ जाती है जो कि सीधे सेक्ट लीडर के ऊपर अटैक करने के लिए आगे बढ़ रही होती है। और तभी वहां पे लियो भी अपने सैनिक से चिल्ला के कहती है, उन चोरों से भीख मंगवाने के लिए मेरे पीछे आओ। जब सेक्ट लीडर अपने आप को इस तरह से फंसे हुए देखती है और देखती है कि इतना बड़ा अटैक उनकी तरफ आगे बढ़ रहा है, तभी वहां पर गुस्साते हुए चिल्ला के कहती है, धत तेरे की, ये क्या हो रहा है। और उस हथेली के अटैक के साथ में ही वो अपने आगे अपनी एनर्जी के बनाया हुआ एक बहुत बड़ा शील्ड एक्टिवेट कर देती है और वो हथेली उनकी शील्ड से आकर टकराती है। लेकिन उस एनर्जी से बनी हुई हथेली का पावर बहुत ज्यादा होता है, जिस कारण से जो सेक्ट लीडर होती है उनकी शील्ड वहां पे डिस्ट्रॉय हो जाती है। और उस अटैक के इम्पैक्ट के कारण सेक्ट लीडर पीछे की तरफ जाते हुए कहती है, ये तो ह्यूमन एम्परर लुओ वेई है। उन्होंने जैसे इस बारे में बोला होता है, लुओ वेई ने दूसरे साइड में अपनी दूसरी स्किल को एक्टिवेट कर दिया होता है और उस स्किल के कारण वहां पर एक बहुत बड़ा जायंट ड्रैगन अपीयर हो जाता है। और वो ड्रैगन जैसे ही अपीयर होता है उसके एनर्जी के प्रेशर के कारण फीमेल सेट की जितनी भी लड़कियां होती हैं उन सारों के ऊपर बहुत ज्यादा एनर्जी का प्रेशर पड़ रहा होता है, जिस कारण से एक लड़की वहां पर सेक्ट लीडर से कहती है, ये अच्छा नहीं है, ये ह्यूमन सप्रेसिंग, ये हमारे लक को दबा रहा है। दूसरे साइड में एम्परर लुओ वेई को दिखाया जाता है जो कि अपनी एनर्जी को रिलीज करते हुए स्माइल करके सेक्ट लीडर से कहती हैं, तुम सारे सेक्टों ने मिलके मुझे देश छोड़ने के लिए बार बार परेशान किया है और मुझे नई नफरत और नाराजगी दिख रही है, तो क्यों ना हम इसे यहीं भूल जाते हैं। लुओ वेई की ये बात सुनने के बाद में जो सेक्ट लीडर होती हैं वो गुस्साते हुए लुओ वेई से कहती हैं, तुम सच में बहुत अत्याचारी एम्परर हो और तुम कैसे नहीं जानती हो कि एक आपदा आ रही थी और फिर भी तुम युद्ध शुरू करने की हिम्मत कर रही हो। जब बाहर लुओ वेई और सेक्ट लीडर आपस में बहस कर रहे होते हैं तभी हमें घोड़ा गाड़ी के अंदर का सीन दिखाया जाता है। एम्प्रेस यूनर अपने हीरो को संभाल रही होती हैं और तभी वहां पर अपना हीरो कमजोर होने का नाटक करते हुए एम्प्रेस यूनर से कहता है, आपने मुझसे पहले ही कहा था कि आधिकारिक हमलों में ऐसे लोग हैं जो आपका समर्थन कर रहे हैं, लेकिन आप एक लाख लोगों के बारे में बात कर रही हैं जो आपका समर्थन कर रहे हैं। अपने हीरो की बात सुनने के बाद में एम्प्रेस यूनर वहां पे स्माइल करते हुए अपने हीरो से कहती हैं, इसके बारे में क्या ख्याल है आपका, क्या आपको अपनी सुंदरता के कारण इतना ज्यादा गुस्सा आ रहा है? एम्प्रेस यूनर की बात सुनने के बाद में अपने हीरो को कुछ आइडिया आता है और तभी वो एकदम से घोड़ा बग्घी के बाहर खड़े होके लुओ वेई से कहता है, तो हमें लो प्रोफाइल क्यों नहीं रखनी चाहिए, लड़को जाओ और उस औरत को किडनैप करके ले आओ और एक काम करो उसे बांधो और मेरे लिए यहाँ लेकर आओ। अपने हीरो की बात सुनने के बाद में जो एम्परर लुओ वेई होती है वो वहाँ पर गुस्साते हुए अपने हीरो की तरफ देख के कहती है, हम्म, ये क्या कह रहे हो तुम? लुओ वेई को इतना गुस्साते हुए देखकर अपना हीरो वहाँ पे घबरा जाता है, उसके पसीना आने लगते हैं और तभी वो वहाँ पर घबराते हुए लुओ वेई से कहता है, मैं तो ऐसा इसलिए कह रहा हूँ ताकि ये हमारी मैजेस्टी के लिए एक दासी बने। हेलो गाइस, आपको वीडियो पसंद आती है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट करना मत भूलिएगा, क्योंकि आपके सपोर्ट की दोस्तों बहुत जरूरत है। और इसी के साथ मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट एपिसोड में। Thank you for watching my video, love you all.
Real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for.